एक बात बताओं शुजुका, तुम बहुत इस्यादा सुन्दर हो सच में क्या ऐसी बात है? दीखो, तुम इस तरह से जूट भी बोल सकते हैं अलो दोस्तो, आज हम इसी तरह सो जूट बोलना है और हाँ दोस्तो, जूट बोलने में हम लोग नोविता की मदद करेंगे और हाँ दोस्तो, मैं तो ऐसा जूट बोलूगा कि मेरे पापा ने पूरा दुबाई खाईद लिया है क्या सोच है रहे तेरी, मानना पड़ेगा अरे ये देखो दोस्तो, इसको तो टेस्ट पेपर में मेरी तरह 0 marks मिले है चलो इसके साथ भी वही करते हैं, जो हम अपने टेस्ट पेपर के साथ करते हैं अरे नोविता मुझे तो समाझे नहीं आ रहा, तुम क्या करना चाते हो अरे ये देखो दोस्तो, मैं तो अपने इस टेस्ट पेपर को जला दूँगा फिर किसी को पता नहीं चलेगा कि मेरे टेस्ट में 0 marks आई थे अरे ये देखो दोस्तो, मैं तो अमने टेस्ट पेपर जला दिया, अरे वाह अरे इसने तो हमने टेस्स पेपर चला दिया अब इसकी मम्मी तो अब बहुत ज़्यादा पिटाई करेंगी अरे हाँ दोस्तो इसकी मम्मी तो अब बहुत ज़्यादा पिटाई करेंगी पहले यह लाग नहीं है थे लिए लिएवां थे लिए आपर इस बागल वाले से चीटिंग कर ले ते हैं जोट बोलना पड़ेगा चलों यह बोलने ते कि यह बच्च्चछ उमारे में से हिटिंग कर रहा था अरे वाग सुनी अभी इस बच्चे को तो बहुत ज़्यादा मार पड़ेगी और हम तो बच गए अरे ये देखो दोस्तो चलो इस लड़की के साथ प्रैंक करते हैं अरे हाँ दोस्तो मैं तो उसके साथ बहुत ही खतनात प्रैंक करूँगा अरे ये देखो दोस्तो इस लड़का तो सब पीट रहे हमें इसकी मदद करनी होगी अरे ये देखो दोस्तो ये लड़का तो यहां पर गेप केल रहा है और इसके पापा ने इसका मुबाइल को चिल लिया अरे ये देखो दोस्तो ये लड़का तो ये लेक्ए लिवा प्रैंक के साथ जाने ये जहसी बतने नौडब तो आण चिपक करनेंगे आरे वाँ ये तो गिर भी गए मुझे तो बहुत ज़दा मज़ा आया आरे ये देखो दोस्तो ये पच्चा तो सुमिख मुल में मज़े से ना रहा है और हानो भी ता इस बच्चे ने तो सुमिख मुल में सूसू कर दिया और ये देखो ये तो सूसू वाले पानी में कितने मज़े से ना रहा है और हाँ दोस्तो देखो ये लड़की इसको कितना जाता मारेगी आरे नहीं जियान ये लड़की हमें नहीं मारेगी क्योंकि हम इसको जूड बोलेगे अरे हाँ दोस्तो इसको तो हम जूट बोलेंगे कि ये कलय वाला पानी है और ये देखो ये तो मान भी गई और हमें मार भी नी पड़ी अरे वाँ अरे ये देखो दोस्तो यहाँ पर एक चैलंज चल रहा है अगर हम ये बर्गर एक मिनिट में पूरा खा जाएंगे तो हमें 50 में मिलेंगे हे गाइस देखना ये चैलंज तो मैं पूरा करूँगा अरे हाँ जी यान मुझे पता है तुम ये चैलंज जीत जाओगे क्योंकि तुम्हें एक नंबर के भुकड़ हो ये दोस्तो देखना ये बर्गर हमें कितनी जल्दी खा जाँगा अरे वाँ दोस्तो ये बर्गर तो मैं खा भी गया अरे वाँ जी यान हमसे ये चैलंज जीत भी गये अरे ये देखो दोस्तो यहाँ पे तो हमारी हाइट ना भी जा रही है लेकिन हमारी हाइट तो बहुत ज़दा कम है अरे हाँ नोबीता हमारी हाइट तो यहाँ पे बहुत ज़्यदा कम है अरे ये देखो दोस्तो यहाँ पे तो हाइट का कॉम्पिटियन हो रहा है और इसे जीतने के लिए हमें 5 फिट लंबा होना चीए लेकिन हमारी हाइट तो यहाँ जूट बोलना पड़ेगा अरे हाँ दोस्तो चलो मैं यह बोल दे तो कि हमारी हाइट 5 फिर से भी लंबी है अरे नहीं दोस्तो इसमें तो हमें बोला है हमारी हाइट कल लावेगा तब ही हम जीत पाएंगे अरे बोचन तुम चिंदा बात करो कल का कॉम्पिटिशन हमी जीतेंगे रे हाँ लॉमिता पर कैसे जीतेंगे अरे बोचन में डोरी मोन से ऐए कैसे चूते बाभूबा जी से पेनके हमारी हाइट कोम्पिटिशन तो हमी जीतेंगे यह दोस्तो यहाँ पर बहुत सारे जूत है जीने पेनके हमारी हाइट लंबी हो जाएगी चलो मैं यहारे चूज करूँगा रहे यह देगा दोस्तों हमारी याट कितने ज्यादा लंबी हो गई और हम यह कॉंपेटिशन जीद गए